Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि बहुत बढ़िया होंगे। तो सबसे पहले आप सभी को गणेश चतुर्थी की ढेर सारी शुभकामनाएँ। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए बहुत ही शानदार, सरल, टेस्टी, बहुत ही बढ़िया पाँच मिनट में बनने वाले मोदक की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो ये जो मोदक है बिना चाशनी बिना मावा बनते हैं और सिर्फ पाँच मिनट में ही। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो इस रेसिपी में सबसे पहले हम लेंगे आधा कप दूध। दूध उबला हुआ है लेकिन ठंडा है, रूम टेम्परेचर वाला बेसिकली दूध है ये। तो आधा कप दूध में दो टेबलस्पून शुद्ध घी डालेंगे और घी का टेक्सचर जैसा देख रहे हैं ना, बिल्कुल ऐसा ही लेना, मेल्टेड घी नहीं चाहिए। और दो टेबलस्पून चीनी ले लेंगे, मैंने पिसी हुई ली है, आप दानेदार भी ले सकते हैं। और अच्छे से मिला दें, तकरीबन एक मिनट के लिए अच्छे से मिक्स करें। उसके बाद डेढ़ कप इसमें ड्राई मिल्क पाउडर डालेंगे। मैंने नेस्ले ब्रांड का यूज़ किया है, आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। अब सारी चीज़ों को डालेंगे। देखिए अभी गैस की फ्लेम ऑफ है, तो झटपट सी रेसिपी है। विद इन फाइव मिनट्स आप बहुत शानदार टेस्टी बिल्कुल बाजार जैसे मोदक बना सकते हैं और अपने घर में भगवान को भोग लगा सकते हैं जब भी चाहें। तो बस देखिए आप सारे मिश्रण को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर अगर आप गैस की फ्लेम ऑन करके इसे मिक्स करेंगे तो इसमें गांठें आ जाएंगी और ये स्मूथ सा टेक्सचर नहीं लेगा। तो पहले अच्छे से मिक्स करें, थोड़ी देर में, एक मिनट भी नहीं लगता, उससे पहले मिक्स हो जाता है। जब अच्छे से क्रीमी सा ही आपको दिखे तब गैस की फ्लेम ऑन करें और इसे मीडियम हीट पर लगातार चलाएं। और इस रेसिपी में आपको नॉन स्टिक पैन या कढ़ाई का इस्तेमाल करना होगा, या फिर हैवी बॉटम वाली जो लोहे की कढ़ाई होती है ना, या कोई भी हैवी बॉटम वाली कढ़ाई बर्तन ही आप लेकर यूज़ कर सकते हैं, बना सकते हैं, अच्छा रिजल्ट आएगा। लेकिन मैं फिर भी आपको बोलूँगी कि अगर आपके पास नॉन स्टिक है तो उसका यूज़ करिएगा, जल्दी बनता है और ईजी हो जाता है हैंडल करना भी। तो देखिए बातों ही बातों में ये मिश्रण इकट्ठा होना शुरू हो गया है। दो मिनट लगे हैं मुझे मीडियम हीट पर इसे चलाते हुए और ये किस तरीके से बाइंड होना शुरू हो गया है। तो बस ऐसे ही लगातार चलाते रहिएगा, रुकना नहीं है आपने, नहीं तो ये जल सकता है, क्योंकि ये झटपट सी रेसिपी है, फटाफट बनती है। तो आप इसे यहाँ पर चलाना ना छोड़ें। तो ये देखिए किस तरीके से इकट्ठा हो गया है ये। तो बस जब आपको लगे कि ये इकट्ठा होना शुरू हो गया है तो फटाफट आपको हाथ चलाना है जल्दी जल्दी। और ये मुश्किल से चार मिनट टोटल प्रोसेस में लगते हैं दोस्तों। आप बनाना आपको बहुत पसंद आएंगे। यूजुअली हम बाज़ार से मिठाइयाँ खरीदते हैं, लेकिन मिलावटी मिठाइयाँ खरीदने से बेटर है कि आप अपने घर में चार से पाँच मिनट में थोड़ी सी मेहनत करके बहुत ही शुद्ध, अच्छा और टेस्टी खाना या मिठाई बना सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये मिश्रण इकट्ठा हो गया है। तो बस अभी हमें थोड़ा सा इसे और पकाना है। देखिए अगर आप यहाँ पर इस स्टेज पर गैस की फ्लेम बंद करेंगे तो फिर ये मोदक नहीं बनेगा, हलवे जैसा टेक्सचर इसका भी है। तो हमें थोड़ा सा पकाना है इसे भी और। तो थोड़ा सा मैंने इलायची पाउडर डाला है, विच इज़ कम्प्लीटली ऑप्शनल. अगर आपको पसंद नहीं है आप अवॉइड कर सकते हैं। जो भी फ्लेवर आपको इसमें देना है आप ऐड कर सकते हैं, जैसे कि केसर, पिस्ता या जो भी फ्लेवर आपको चाहिए आप दे सकते हैं। मुझे इलायची फ्लेवर बहुत पसंद आता है तो मैंने वही डाला है, तकरीबन आधा छोटा चम्मच। और अब आप नोटिस करेंगे कि ये मिश्रण जो है डो जैसा हो जाएगा, यानी इकट्ठा हो जाएगा। देखिए जैसे जैसे मैं स्पैचुला चला रही हूँ, ये इस तरीके से इकट्ठा बोल जैसा होता जा रहा है। तो यही साइन है कि एकदम परफेक्ट है। बस अब इसे निकाल कर किसी बर्तन में रख दे तकरीबन आधा घंटे के लिए। उसके बाद आप इसे गेहूँ के आटे की तरह गूंथना शुरू करें। तो 30 सेकंड के लिए गूंथेंगे तो एकदम परफेक्ट शेप ये ले लेगा। ये देखिए, एकदम बढ़िया क्रीमी टेस्टी टेक्सचर है इसका। तो इसे थोड़ा सा गूंथना ज़रूर है, हाथों पे शुद्ध घी लगा ले पहले और फिर ये ले लें आप। मोदक वाला जो मोल्ड होता है ना, उसमें भी थोड़ा सा घी लगा लें और दोनों तरफ़ ये जो मिश्रण है इसे भर दें और थोड़ा सा प्रेशर लगाएँ और आप देखेंगे कि थोड़े से प्रेशर में ये बड़ी अच्छी शेप होल्ड करेगा। ये देखिए दोस्तों, अब आप नोटिस करेंगे कि कितना क्रीमी टेस्टी मोदक हमारा बनके तैयार है। आप बिना मोल्ड के भी इन्हें बना सकते हैं, लेकिन मोल्ड में बने हुए मोदक बहुत ही बढ़िया दिखते हैं। तो ये मोदक का जो मोल्ड है आपको इजीली किसी भी बर्तन शॉप पे, स्पेशली इन दिनों में आसानी से मिल जाएगा, बहुत ही सस्ते में पड़ता भी है और ये होना ही चाहिए घर में, जब आपका मन करे आप घर में मोदक बना सकते हैं। तो मेरे मोदक में दो पार्ट है, दोनों पार्ट में आपको छोटे छोटे बॉल्स स्टफ़ करने हैं, हाथों से प्रेस करना है और फिर ऐसे मोदक आपके बन के निकलेंगे। बाद में मैंने इसमें थोड़ा सा पिस्ता, थोड़ा सा केसर, थोड़ा सा फ़ूड कलर का इस्तेमाल किया है। आपको जैसे चाहे इसे डेकोरेट कर सकते हैं, जैसा चाहे ऊपर से गार्निश कर सकते हैं, गुलाब की पत्तियाँ लगा सकते हैं, कलर लगा सकते हैं या फिर पिस्ता, बादाम, काजू किसी से भी सजा सकते हैं। तो मेरे गणपति बप्पा के लिए tasty creamy modak within five minutes बन के तैयार हैं। तो आप अपने घर में भी अपने बप्पा के लिए मोदक बना सकते हैं। बड़े ही शुद्ध तरीके से हमने इन्हें बनाया भी है और दोस्तों बड़े ही बढ़िया बनते हैं। आप बनाना आपको बहुत बहुत पसंद आएँगे ये। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।